आगे अब बात ज़रा किसानों की भी कर लेते हैं किसान अंदूलन क्या जल्द खत्म हो जाएगा यह सवाल इसलिए उठने लगे हैं क्योंकि संगचनों के बीच मतभेद दिखने को मिल रहा है राकेश्ट कैसे खास पासचीत की अबने सुनिए किसान अंदूलन का क्या होगा राकेश्ट कैसें हमारे साथ हें कभेड हैं कि वायरस घुज गिए है किसान अंदोलन में क्या कुछ कोरोना टाइप का वायरस है या अलग टाइक इसम मह कुछ नहीं और कि यहां कुछ नहीं कुछ सब ठीक है शांत है और अब बात है कि फंच होता है आपके गाउत गाउसे हो तो सरकार करें कि क्या कि पंच बणहरा दो पांच लोगों को बुलाव तो कुछ अभ लग Wrap रहां कि ओस्षिस्क बात हो बनाने की मुकद्मिर और अपना स्युक्त मुर्चे इसमें बताएं आपके किस से बात हो तो सभी जत्थेबंदी उसे बात करें हुआ हमारे हैं सरकार से लिए वह तो बात हो रही हैं हमारी जीत है बड़ी जीत में हैं में कोई इस तरह का आदमी नहीं मिला जिसने कहा कि हम घार जाना चाहते हैं कि हम भी बैठेंगे सब को बैठाएंगे कि सब बठेंगे और जो लड़ना चाहते हैं कि सरकार से नहीं हां उन्हें मुकदमों की लिस्ट देनी पुड़ेगी पता सब आपको उसमें लिखना पड़ागा मेरे पर यह मुकदमें यह मुकदमें कि लोग कहते हैं कि अगर आके इस टिकैट चले गए तो सरकार उनके खिलाफ कारवाई कर रही इस ड़र से भी यहीं बैठे हुगे राकेश टिकैट डरता नमे प्रपर्याट्रीटी का डर है नमे मोत का डर है नमे जेल का डर है हमारा जो काम था हो रहा है हमें किसा चीज़ का नहीं हम यह निए के हरियाने पे 55,000 मुखदमे हैं जब तक वे खतम नहीं होंगे हम घर नहीं जाएंगे कोई नहीं घर जाएगी। उन हरियाने के लोगों को छोड़ करे नहीं जाएंगे जो तरप्रदेश में मुकदमे दरज है उनको छोड़ करनी जाएंगे जो उत्रा खड़ने में दरज मुकदमे है वे सब वापसी होंगे और यह इसी महिन्य में होंगे सब लोग गाउं में तयार बठे अभी उनको कहा नहीं अभी फाइनल मैच होगा एक महिने में यह सब